Hello friends, welcome to your Kanfata classes. स्वागत है आपका इस चैनल में। ज्योग्राफी की इस मैपिंग वीडियो में अफ्रीका महाद्वीप हम लोग कवर कर रहे हैं और अफ्रीका महाद्वीप में ये हमारा दूसरा वीडियो है, जिसमें आज हम अफ्रीका महाद्वीप जो है किन किन सागरों से, चैनल से बॉर्डर शेयर करता है, अफ्रीका महाद्वीप के कौन से देश उनसे सीमा साझा करते हैं या उनसे सीमा उनका सटा हुआ है, तो उसको हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और यहाँ से क्वेश्चंस पुटअप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं UPPCC में भी, पीसीएस वगैरह में, और बैकर्स पेपर भी अगर आप रिव्यू करेंगे या उनको देखेंगे तो आपको कई सारे क्वेश्चन लगातार मिलेंगे। तो सबसे पहला जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सागर है या सी जिसे बोलते हैं, जो अटैच होता है अफ्रीका के उत्तर में, तो आप मैप में देखिए, मैप में देखिए ये जो ब्लैक डॉट, ब्लैक लाइन जो मैं बना रहा हूँ, ये पहले मोरक्को, फिर अल्जीरिया और ट्यूनीशिया, और उसके बाद लीबिया और मिस्र से होके यहाँ पे आके रेड सी पे मिल जाती है। तो ये कौन सा सागर है? ये है भूमध्य सागर। तो भूमध्य सागर कितने आ, कितने देशों से सीमा साझा करता है या उत्तरीय अफ्रीका महाद्वीप की सीमा या बॉर्डर बनाता है, वो कौन कौन से देश हैं? मोरक्को है, ये आप देख रहे हैं मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया, लीबिया और इजिप्ट। देख लिया, पाँच पाँच से ये कौन बना रहा है? भूमध्य सागर बना रहा है। और एक एडिशनल फैक्ट ये है कि ये जो भूमध्य सागर है, भूमध्य सागर अफ्रीका महाद्वीप को यूरोप से अलग करता है। किससे अलग करता है? यूरोप से अलग करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तर में कौन सा सागर अफ्रीका महाद्वीप को यूरोप से अलग करता है, तो वो याद रखिएगा भूमध्य सागर या मेडिटेरेनियन सी जिसे बोला जाता है। ठीक है, ये क्लियर रहेगा आपको। और अगला हमारा जो आप पॉइंट होगा जिसमें हम रेड सी को देखेंगे। किसको? रेड सी, लाल सागर भी जिसे बोला जाता है। तो आप ये देखिए, ये इजिप्ट और उसके बाद सूडान, इरिट्रिया और फाइनली जिबूती, जिबूती। ठीक है, डी जो है साइलेंट है इसका। तो ये चार देश हैं जो पूर्व में अफ्रीका महाद्वीप में पूर्व में सीमा साझा करते हैं। किससे? लाल सागर से। किससे साझा करते हैं सीमा? लाल सागर से।
ये लाल सागर क्या करता है? ये लाल सागर जो है, ये जो अरब अरब पेनिनसुला है या अरब प्रायद्वीप है, उससे अफ्रीका महाद्वीप को अलग करता है। अफ्रीका महाद्वीप को अलग करता है कहाँ पर? पश्चिम में। और चार देश जो हैं इसके साथ सीमा साझा करते हैं लाल सागर से। कौन कौन से हैं? इजिप्ट, सूडान, इरिट्रिया और जिबूती। अब एक सबसे बड़े महासागर से भी जो है आ, सीमा साझा करता है Africa continent, ठीक है। तो वो जो है कौन सा है? वो है अटलांटिक, अटलांटिक महासागर, ठीक। अटलांटिक महासागर जो कि सीमा बनाएगा कहाँ पे? पश्चिम में। तो उसमें पहली कंट्री आपकी जो आ जाएगी, आप ये देखिए, ये ब्लैक लाइन, ब्लैक लाइन क्या है? ये मोरक्को, फिर उसके बाद वेस्टर्न सहारा, फिर उसके बाद Mauritania, Senegal, Gambia, Guinea Bissau, Sierra Leone, Guinea भी है, और लाइबेरिया, लाइबेरिया वगैरह भी आ जाएंगे। और फिर उसके बाद जो है आइवरी कोस्ट है, Ivory Coast, Ghana, Togo, Cameroon, ये सारे जो हैं किस में आएंगे? अटलांटिक महासागर से ही ये सीमा क्या कर रहे हैं? साझा कर रहे हैं। देखिए ये बहुत बेसिक वीडियो है। वजह ये क्या होती है कि लोगों को जो है मैप क्लियरिटी नहीं होती है और मैप बेस्ड क्वेश्चन लगातार पेपर में पूछे जा रहे हैं, तो इसको आप जो है हल्के में मत लीजिएगा। ये काफ़ी ज़रूरी भी है और थोड़ा सीरियस टाइप के क्वेश्चंस हैं। इससे जो है कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी World Geography में जो है आपकी कंप्लीट हो जाएगी, आप इसे भूलेंगे नहीं। अब देखिए आगे, आगे प्रशांत महासागर, इधर इक्वेटोरियल गिनी और गैबॉन, गैबॉन के बाद कांगो, फिर इधर जो है अंगोला, अंगोला के बाद नामीबिया, ये देख रहे हैं नामीबिया, और फिर अफ्रीका, ठीक है। अफ्रीका मतलब साउथ अफ्रीका, इससे भी क्या करेगा, ये सीमा साझा कर रहा है। तो इतने लगभग जो हैं देश जो हैं, तो जो अटलांटिक महासागर है, अटलांटिक महासागर लगभग जो है 20 अफ्रीकी जो देश हैं उनसे सीमा साझा कर रहा है या सीमा बना रहा है, पश्चिम में सीमा बना रहा है। तो ये याद रखिएगा 20 देश से बना रहा है सीमा पश्चिम में, याद रखिएगा। और नॉर्थ अटलांटिक और साउथ अटलांटिक में कंफ्यूज ना हो जाइएगा। पूरा पूरा जो है वो इसी में आ जाएगा। खास करके साउथ अटलांटिक जो है वो अफ्रीका से सीमा ज़्यादातर हिस्सा साझा करता है या बॉर्डर बनाता है पश्चिम में, पश्चिम में बनाता है। अब दो और बचे हुए हैं, एक है जिसे मोजाम्बिक चैनल बोला जाता है और दूसरा है हिंद महासागर। हिंद महासागर मतलब इंडियन ओशियन। इंडियन ओशियन से भी जो है अफ्रीका महाद्वीप के कुछ देश जो हैं सीमा दक्षिण, दक्षिण पूर्व में बनाते हैं, तो उनको भी हम लोग देख लेते हैं। तो हिंद महासागर से भी ये क्या करते हैं, सीमा साझा करते हैं, हिंद महासागर। तो हिंद महासागर से कौन-कौन से अफ्रीकी देश हैं जो सीमा बनाते हैं या कोस्ट लाइन जिनकी तट रेखा जो है बनी हुई है, तो वो कौन से है? पहली सोमालिया, फिर उसके बाद केनिया, तंजानिया, मोजाम्बिक, ठीक है, मोजाम्बिक और स्वाजीलैंड तो अंदर ही आ जाएगा, और फाइनली लास्ट हमारा आएगा क्या, अफ्रीका। तो पांच कंट्रीज़ हैं, ठीक है, पांच अफ्रीकन देश हैं जिससे क्या करेगा, इंडियन ओशियन सीमा साझा कर रहा है। और जब यहीं पे हम लोग देख रहे हैं मोजाम्बिक चैनल, ठीक है, क्या है, मोजाम्बिक चैनल। तो मोजाम्बिक चैनल किन दो देशों के बीच में है, मेडागास्कर, आप ये देख रहे हैं मेडागास्कर, ठीक है, ये मेडागास्कर और किसके बीच में है, ये है मोजाम्बिक के बीच में, मोजाम्बिक के बीच में ये है। ये मोजाम्बिक चैनल है कहाँ पे, हिंद महासागर में है, मोजाम्बिक और मेडागास्कर के बीच में। तो I hope, I hope कि आपको ये बेसिक चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इससे क्या होगा कि आपको जो कोस्ट वाला जो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है यहीं से हो जाएगी और कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा। तो thank you, thank you for watching the video.